चलिए बच्चो सबसे पहले हमें समझना होगा कि क्या ही बार आप जब पढ़ोगे तो बीच में ordinance आएगा क्या आएगा ordinance अमुदह ये उठता है कि मैं जैसे ordinance की आपने बात करी या आपने act की बात करी, क्या होता है, कि मैं यह ordinance क्या होता है, थोड़ा से इसके बारे में हमें थोड़ा समझाइए, कि what do you mean by ordinance and ordinance किसे बोलते हैं, तो बच्चों अगर मैं ordinance की बात करूँ, कि ordinance क्या होता है, और आप जब भी कभी पढ़ोगे, बीच में कभी भी आया कि ordinance पास हुआ है, तो ordinance एक temporary law होता है, क्या होता है, temporary law मैंने इसको क्यों नाम दिया, या इससे temporary law क्यों बोलते हैं, यह भी मैं आपको समझाना चाऊंगी, actually क्या होता है, कि जब भी कभी कभी कणून पारत होता है, जब भी कभी कणून पास होता है, तो उसमें legislative steps लिए जाते हैं, legislative steps मतरju पर या तो दोनों हाउस में पास होता है इसी तरीके से स्टेट में भी स्टेट लेने के बाद गवर्णर की एसेंट ली जाती है इसके बाद वो एक्ट बनता है अगर हम केंदर में बात करें और या राज्यय में बात करें लगबक processus will remain same but कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ ऐसी जरुत है रहा है कि बहुत जल्दी कानून बनाना है लेकिन या तो दोनों houses या फिर कोई एक house श्रार कि ब्सक्राइब के वरकिंग में नहीं है कोई एक house नहीं चल रहा है या दोनों house नहीं चल रहे हैं तो ऐसी इस सिती में हमारे भारतिय समविधान ने प्रेजिडेंट को भी और अधर हैंड गवर्नर को भी पावर दी है कि वो टैंपरेरी लॉव बना सकते हैं तब तक के लिए जब तक दुबारा से सदन पिक्चर में दुबारा से वर्केंग में नहीं आती है तो जो वो गवर्नर और प्रेजिडेंट के पास पावर है टैंपरेरी लॉव बनाने की उसको बोला जाता है और आप इंडिया में या तो आपने पढ़ा होगा या फिर आप पढ़ोगे पावर्स ओफ प्रेजिडेंट और पावर्स ओफ गवर्नर में आरी गूट दॉव पॉइंट आए थिंग सो सभी बच्चों को ये तो समझ में आ गया होगा कि what is the difference between act and ordinance तो simple भाषा में हम ordinance को क्या बोल सकते हैं simple भाषा में हम ordinance को बोल सकते हैं temporary law क्या बोल सकते हैं बच्चों temporary law